हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। आज मैं बनाने जा रही हूँ बच्चों का फेवरेट पनीर मखनी की सब्ज़ी, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। सिर्फ दो मिनट के अंदर आपकी ये सब्ज़ी बन जाएगी। मात्र एक मसाले की मदद से इसे मैं तैयार करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ बनाना। मैं सविता आप सबों का स्वागत करती हूँ अपने चैनल पे। तो इसके लिए देखिए, सबसे पहले मैं मसाले का पेस्ट तैयार कर लेती हूँ। तो एक चम्मच मैं बड़ी वाली चम्मच से दही ली हूँ, दो चम्मच मैं, दो से तीन चम्मच मैं टोमेटो सॉस ली हूँ। तो दही जितना खट्टा होगा फ्रेंड्स, उसके अनुसार आपको टोमेटो सॉस यूज करना पड़ेगा, तो इसलिए कम खट्टा का दही यूज कीजिएगा। तो ये देखिए पनीर मखनी मसाला है ये, और इस मसाले में बिल्कुल अलग तरीके से प्रोसेस दिया हुआ है बनाने के लिए। मैं इसके ठीक विपरीत तरीके से बना रही हूँ। तो दो चम्मच मैं पनीर मखनी का मसाला मैं यूज कर रही हूँ। सिर्फ इसी मसाले की मदद से आप ये तैयार कर लीजिएगा। और ये देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से मैं पेस्ट बनाई हूँ। एक बार इस तरीके से आप बना के देखिए, काफ़ी ही ज़बरदस्त लगती है खाने में। तो देखिए मेरी कढ़ाई गर्म हो गई थी, तेल डाल दी थी उसमें, और इस मसाले को मैं इसमें डाल दी हूँ। और इस मसाले को तब तक भूंजना है जब तक कि तेल साइड से छूटने न लगे। तो फ्रेंड्स, जिस तरीके से प्रोसेस उस मसाले में दी हुई है उसके ठीक विपरीत तरीके से मैं बना रही हूँ। बहुत ही ज़बरदस्त लगी है खाने में, तो इसलिए एक बार इस तरीके से आप ज़रूर बना के देखें, बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो ये देखिए मसाले मेरी काफ़ी अच्छी तरीके से भुना गई है और तेल भी छोड़ने लगी है साइड से। तो चलिए मैं पनीर भी काट के रखी हूँ और इस पनीर को इसमें अब मिक्स कर लेना है। और इसमें देखिए मैं एक चम्मच बटर का यूज कर रही हूँ। और फ्रेंड्स, इसमें आप चाहें तो एक चम्मच मलाई का भी यूज कर सकते हैं, और मैं मलाई का यूज करूँगी बाद में। तो अभी सिर्फ इसमें मैं बटर ही डाली हूँ और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए, जिससे सारे मसाले का कोड आपके पनीर में चली जाए। और एक बात फ्रेंड्स आप नोटिस किए होंगे, इसमें मैं नमक का यूज ज़रा भी नहीं की हूँ। तो यदि आपको ग्रेवी रखनी है तो पानी थोड़ा सा डाल दीजिए। तो मैं थोड़ी सी ग्रेवी रखूँगी, तो हल्का सा हाफ कप पानी का यूज की हूँ। और इसे देखिए मैं चला रही हूँ, थोड़ी सी उबाल आने के बाद ये थिक हो जाएगी। तो ये देखिए मेरी पनीर मखनी बनके तैयार हो गई है। इसे मैं अब गैस ऑफ कर दे रही हूँ और इसे एक बर्तन में मैं शिफ्ट कर ले रही हूँ। नमक का इसमें यूज मैं इसलिए नहीं की हूँ क्योंकि टोमेटो सॉस में भी नमक है और मसाले में भी रहती है, तो इसलिए मैं इसमें नमक का यूज बिल्कुल ही नहीं की हूँ। तो देखिए ये मेरी मलाई है, इसे पहले मैं अच्छी तरीके से फेंट लूँगी और इसमें जो बर्तन में मैं निकाल के रखी हूँ इसी के ऊपर डेकोरेट करूँगी।
आपको बोली मैं, यदि आप चाहें तो मलाई एक चम्मच उस समय भी मिक्स कर सकते थे। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप इस पनीर मखनी को बनाइए और इसे आप रोटी, नान, पूरी, पराठा जिस किसी के साथ खाना चाहते हैं इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और लाजवाब ये पनीर मखनी बनके तैयार हुई है। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरी ये पनीर मखनी की रेसिपी यदि आप लोग को पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट अवश्य कीजिएगा। मेरे चैनल पर नए होंगे फ्रेंड तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलती हूँ। Take care, bye friends, thank you.